कि नमस्कार साथियों साथियों आपका हमारे चैनल में हार्दिक स्वाधत है कि आज कल कि समूचा पिश्चू कि पूरा संसार कि अगने से पिसाओं वाइरस की वज़े से तरस्त है कि और ऐसे में कि सर्व सामाने लोग कि यह कहते हैं या ऐसा कहते हुए नहीं ठक रहें कि यह जोतिस वर कि बड़े बड़े महान शंद जोतिस भविश्वारी करता आखिर इस पर क्यों कुछ नहीं बोल पा रहें कि मैंने कि पहले एक वीडियो डाली थी कि चौदा अप्रेश को जब शूर्य अपनी मेश्रास में आएगा तो निश्वत रूप से कि इस वाइरस का प्रभाव कम होगा कि ऐसी भविश्वारी की थे लेकिन कि मेरे पास लोगों के कमेंट आए लोगों ने मिश्वे कहा कि यह तो भविश्वारी आपकी जूटी साबित हो गए कि मैंने कहा था कि चौदा प्राइल को कि चौदा प्राइल 2020 को जिस समय थूर अपनी उच्च रास यानि नेश रास में आएगा उस समय से कि इस वाइरस का प्रभाव कम होनी लगेगा लेकिन यह तो बढ़ता जा रहा है आज सवा लाक से अधिक संख्या पहुंच गई कि अपने देश में बड़ी चिंता का विश्य है तो साथियों कि चिंता का विश्य है निश्चित रूप से कि सबसे पहले बात आपको बता दें जैसा कि कुछ लोगों ने अब बोला कि इस वाइरस की भविश्वारी जूटी साबित हो रही है जो सो की संतों की भविश्च करताओं की तो आज मैं उन लोगों के दिए बताना चाहूँगा हमारा संत्समाच हमारे भविश्वक्ता भविश्ट रष्टा पहले से ही शिव पुराण में हो सूर्दास महराज हो बहुत से संतों ने पिल्कुल इस पश्ट रूप से समय को लिख करके अपने अपने गरंतों में इस वाइरस के बारे में गए हैं तो आइसा नहीं है कि भविश्ट जो वाणिया कर रहे हैं या जिन्होंने की हैं वो कहीं से गलत है कि मैंने भी 14 अपरेल कि मेश्ट रास में सूर्व के आने के साथ कि इस वाइरस का प्रभाव कम होगा ऐसा बोला लेकिन प्रभाव तो बढ़ता ही जा रहा है कम कि धर हुआ यानि कि भविश्वारी शुक्ति साभी थी और ऐसा लगना सवभाविक है लेकिन एक बात बताएं यदि देखा जाए तो आज बहुत ही तेजी से जो टेस्टिंग हो रही है लाखों की संख्या में आज लोगों की टेस्टिंग है इस कारण से यह जो पेसेंट है या संक्रमिक लोग है वह आज सामने आ रहे हैं और यदि समय रहते लागडाउन जैसे नहीं लिए जाते सुरुआती तो आज यह संख्या लाग सवाल लाग में नहीं भारत में होती आज कम से कम 6-7 लाग से अधिक लोग संक्रमित होचते हो तो अभी तो यह जो संख्या दिखाई दें रही है यह सिर्फ और सिर्फ टेस्टिंग की बज़े से जैसे जैसे टेस्टिंग तेज होगी संख्या हो सकता है और अधिक बढ़े लेकिन फिर भी आज मैं एक बात बोलना चाहूंगा कि कोरोना वाइरस कोविट से डरने की बात में डरेंगे तो कहीं न कहीं नुक्साल हो गए इसका प्रभाव निश्यत रूप से अग्यकि कि मर्मन कर दिसंबर में जो सूर ग्रहन था इसके पष्याद सुरू हुआ है और चैव महिने बाग लीन कि कि 21 मोट्री एध एक सूर्ग डिखकर लेकर दोजरी सूर्गर ते बीज छै महीमी का अंतर जब रुठता है दियुच किấu नहैं आमारी का समापन ही होता है 21 जून की आसा और उम्मीद एक बार फिर से लगाए बैठे हैं और निश्चित रूप से 21 जून के बाद हालाथ काबू में होंगे आज बहुत से देश कि वैक्सिन बनाने में जुटे हैं बहुत से लोग दवाईया कोजने में जुटे हैं और एक बात और कहना चाहिए कि साथ्यों कि सरकाल कि ने भी प्रियासपने शुरू किये एलो पैठी से हाय और वेडिक की और प्रधांता देने की बीबात की है और ऐसे में हमारे ही देश में मैं उस दिन एक वीडियो देख रहा था उसमें कोई ववन सिंदे करके हैं एक अक्तल कोट के गवंडी इसाव है उन्हों ने करोंना की दर आँशर ऐसा की है क्या पास निए हो सकता है ऐसा हुँ सब्सके सबसे बड़ा कारण अभी सरकार इस प्रयास में है कि इस जो भी दवाईयां है वह जो प्राथ्विक्ता है जो उनकी एक छमता है और किसी को हानी न पहुंचाए उस अनुसार करोना की दवा तयार करने में गवर्मेंट सपूर विश्चु की लगी है इसमें कोई सब्सक्राइब अमेरिका भी लगा है जापान भी लगा है उसी के साथ सब अपना भारत वैक्सीन बनाने में लस तयार करने में लगा है इन्हीं के बीच हमारे ही देश में बहुत से ऐसे साधू संथ महत्मा खोजी ऐसे हैं जो बार बार यह दावा कर रहे हैं कि मैंने करोना की दवा तयार कर दी है अच्छी बात है यदि किसी के पास ऐसा ज्ञान है तो निश्य कि लोग हैं उनको देने की कोशिस करें उनको देनेश्चित रूप से लाब होगा क्योंकि आयर वेट हानी करने का विश्य नहीं है ऐसा सभी लोग कहते हैं लेकिन सरकार चिंतित इसमें भी होती है क्योंकि आयर वेट का मतलब है कि हल्दी धनिया गरम मसाला अज्वाइन य करोना मर जाएगा तो हल्दी आपको मालूम है पिल्कुल सही बात है एंटिवर्टिक है सब कुछ है विशाणों को मान सकती है लेकिन हल्दी अयदी कोई पीलिया का पेशेंट पीलेगा तो क्या वंजी भी तरह सकता है तो इनी सब बातों को ध्यान में रखते हुए गवर् सब्सक्राइब मेंसे किछ को पीलिया हो जाए और इस ब्यक्ति को पीलिया का पेशेंट पो हमसा जोगो live और प्योने का सभी तो नेसे रखते हैं लेकिन यह इसे में को गन्ने का रश्टिएंगा तो वो गया जीवीत रह सकता है तो इन सभी प्रिकार के रोगियों को दिया सके और सभी प्रिकार से सुरच्षित हो लेकिन फिर भी चिन महत्माओं के पास संक्तों के पास ऐसी कोई जड़ी पूटी ऐसा कोई आयर्वेद नुक्सा हो इस्षित रूप से लोगों को बताएं लोगों को लाप बिनाएं क्योंकि मैं आयर्वेद को इसलिए मानता हूं उसका कारण है क्योंकि जिस समय धब्वान लक्षमन को मौचित करने के बाद रहकते शुषा है अब सवाल यह कि किसी भी मौचित व्यक्ति को प्राव दे देना जीविद कर देना कोमा सब्सक्राइब को जो बेशुद थे लक्षमन को जो बेशुद थे लक्षमन की मुच्छा तूप गई तो आयर्वेंद में निश्चित रूप से बहुत बड़े गुड़ है बहुत बड़े धर्म है और बहुत लाबकारी है लेकिन फिर भी देखना यह पाता है कि वो जो जिस पेशेंट को या जिस मरीज को हम आयर्वेंद देने जार है वो किस और कोई तो भीमारी नहीं है उसको अब पिलिया में जैसा मैंने बताया गन्ने का रस नहीं पिया जा सकता क्योंकि सुगर यदी पेशेंट है तो वो नही प्रवान मिलता है तो ऐसे में जो है हल्दी अगर किसी को खाने को बोले तो उस व्यक्ति को यदी पीलिया होगी तो उसका लोग तो और मर जाएगा तो करोना से बचने के वज़ाए तो इसे ही हो सकता है मर जाए तो इन सब बातों का निश्य गूप से सरकार ध्यान में कर रही हूं लेकिन फिर भी मैं यह कहना चाहूंगा कि किसी भी व्यक्ति को कोई भी आयर्वेड और सब्सक्राइब नहीं है लेकिन आयर्वेड जब भी नुक्सान करती है तो इंसान के लेने के देने पर जाते हैं इसमें कोई संदे नहीं इस लिए आउसादी से भी अच्छा तरीका है करोना से बचाओ का तो सिर्फ अपने हाथों को स्वच्छ रखें साबुल से हाथ धो सेने ट्राइज करें सेने ट्राइजर का इस्तेमाल करें मुह में मास्क लगाएं जो छोटी और च्छे फिट की दूरी या दो गज की दूरी जरूर आपस में रखें ऐसे में बचे रहेंगे इसमें कोई संदे नहीं लेकिन सरकार भी प्रयास रथ है हमें भी अपने प्रयासों पर खरा उतरना है इसलिए इमांदारी से हम इस बीमारी से लड़ें सतर करें क्योंकि आगे आने वाले समय में बहुत दिनों तक ना तो लागडाउन रहने वाला है ना ही क्या नाम से जो है सरकार आपको बार बार यह ब क्योंकि सरकार को भी मालूम है आज समुचा विस्व ने धीरे धीरे लागडाउन अपने खोलने सुरू कर दिये वह समय भी आएगा जब सरकार भी भारत से लागडाउन खोल देगी और आपको खुद इस बीमारी से लड़ना पड़ेगा इस संक्रमार से लड़ना पड़े सवस्तर रखें साब सफाई से रहें साब सफाई का आर्थ ये है कोई भी चीज़गाने से पहले सचता से साबुन से हाथ जब affair ? कि यह विशान साबू से ही मर जाता है इतना कम जोर है ऐसा सोच में और उसके बाद भी यदि हम इस विशानु से लड़ने में नाकामयाब होते हैं तो इसमें कहीं न कहीं हमारी ही गलती है इसमें भी कोई संदे नहीं यह खतरनाक जरूर है लेकिन खत्रा तब है जब हम इस ब तक नहीं चाहेंगे तब तक यह सरीर के अंदर हमारे संक्रमित नहीं हो सकती तो कि यह एक दूसरे को छूने से संक्रमित होती है और संक्रमित वाला व्यक्ति यदि अपना हाथ संक्रम संक्रमित है संक्रमण कहीं लग गया कहीं हाथ मेरा लग गया उसको सेनेटराइज किया हाथ धोया तो हमारे सरीर के अंदर जब तक वह वाइरस नहीं जाएगा तब तक हमें कोई भी खत्रा नहीं इसमें भी कोई संदे नहीं अभी तो बहुत तो ऐसा भी समय आएगा कि आपको संक्रमण है आप स्वस्थ हैं आप सभी जगए जाईए आईए जब बीमार पढ़ेंगे तब देखा जाएगा ऐसी भी स्थितियां आ सकती हैं इसलिए संक्रमित ना हो और संक्रमित तब तक होने से बचे रहेंगे जब तक आप इस वाइरस को खुद अपने अंदर नहीं लियोगी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और शेर करना ना भूलिएगा सावधान रहें सतर्क रहें स्वस्त रहें इश्वर आपको हमेशा सुप्षी रखें धन्यवाद